हे गाइस, देखो आज हम एक छोटे से स्टॉक के बारे में बात करने वाले हैं जो कि बहुत ही छोटा है, थर्टीन फोर्टीन रुपीज़ में आपको देखने को मिल जाएगा। वो स्टॉक काफ़ी नीचे है, मतलब गिरने का चांसेस बहुत कम है और भागने का चांसेस बहुत ही ज़्यादा है। फॉरेन इन्वेस्टर ने बहुत बड़ा माल उठा रखा है, बहुत बड़ा। फॉरेन इन्वेस्टर जहां पर मतलब पूरी दुनिया में माल बेच रहे हैं, अब तक लगभग फॉरेन इन्वेस्टर ने लगभग दो लाख करोड़ से लेकर तीन लाख करोड़ तक उन्होंने माल बेच दिया है इंडियन स्टॉक Market से। सोचो सारा पैसा खाली कर दिया उन्होंने, लेकिन कुछ ऐसी कंपनी है जहां पर अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ाए जा रहे हैं, बढ़ाए जा रहे हैं और बढ़ाए जा रहे हैं, वो भी छोटी-छोटी कंपनियों में। सबसे पहले स्टील की डिमांड के बारे में समझ लेते हैं, क्योंकि ये जो मैं छोटी कंपनी बता रहा हूँ ये स्टील से रिलेटेड है। पहले देख लो 50% चाइना जो है स्टील सप्लाई करता है पूरे वर्ल्ड में, पूरे पृथ्वी पे। याद रखो आप जहाँ पर खड़े हो ना, पूरे पृथ्वी में चाइना का ही मतलब बोलबाला है, वही एक किंग है, only one, one man army जिसको बोलते हैं ना, चाइना। लगभग वन थाउजेंड मैट्रिक टन से भी ज़्यादा प्रोडक्शन अकेला करता, अकेला। और इंडिया में भी मतलब स्टील के प्रोडक्शन पे बहुत ज़्यादा जो है, अ, प्रोडक्शन इंक्रीज़ किया जा रहा है, इन्हेंस किया जा रहा है। अभी तो हमारे पास वन, अ, केवल वन हंड्रेड मैट्रिक टन है, वो कहाँ थाउजेंड मैट्रिक टन, बहुत ज़्यादा डिफरेंस है वहाँ। लेकिन फिर भी 100 से अब जो है लगभग 2025 तक सरकार ने बोल रखा है कि हम यहाँ से 250 मैट्रिक टन स्टील का प्रोडक्शन करना स्टार्ट कर देंगे और पूरे वर्ल्ड में सप्लाई करेंगे, पूरे वर्ल्ड में एक्सपोर्ट करेंगे, ना कि इंपोर्ट करेंगे। स्टील की डिमांड आप देख लो पूरी दुनिया में कहाँ कहाँ कितना कितना, बहुत ही ज़्यादा पूरी दुनिया में स्टील की डिमांड आपको देखने को मिलेगा। तो ये रहा, ये कुछ पुराना डेटा है, ये है चाइना जो कितना रखता है, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा। तो ये है चाइना जो कि 50% से भी ज़्यादा Market शेयर रखता है, 945 मैट्रिक टन, मतलब ये आपको जो बताया जा रहा है ये पुराना डेटा है, लेकिन फिर भी चाइना अभी भी इतना जो है ये करके रखा, ऑक्यूपाई करके रखा। और बाकी इंडिया भी है यहाँ पर, जापान है, यूएसए और भी बहुत सारे लोग हैं, रशिया वगैरह, ये सभी लोग मिलके 50% करते हैं, सभी लोग मिलकर। सोचो आधी दुनिया अकेले है और चाइना अकेले है। तो चाइना से मैं आपको बोल दूँ इंडिया ने स्टील वगैरह लेना सब कुछ बंद कर दिया है और इंडिया अब क्या एक्सपोर्ट करना स्टार्ट कर रहा है। अब एक ही बार मैं आपको बोलूँगा कि सभी इंडस्ट्री कंपनी डबल तो नहीं हो जाएगी, लेकिन टाइम लगेगा और धीरे-धीरे, अ, इंडिया में भी बहुत ज़्यादा जो है स्टील का प्रोडक्शन किया जा रहा है। अभी इंडिया में भी 2025 तक 5 ट्रिलियन तक पहुँच जाएगा ये, ये आंकड़ा जो है धीरे-धीरे 5 ट्रिलियन तक पहुँच जाएगा। और सरकार ने यहाँ पर जो टाइम दिया है 2025 का दिया है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, हम अभी रुक जाएंगे, कुछ साल रुकने में भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। लंबे समय में स्टील वाली कंपनी ने भी काफ़ी अच्छे रिटर्न बना के दिया है, या तो आप जे एस डब्ल्यू बोलो, जिंदाल बोलो, या फिर टाटा स्टील बोलो, सेल बोलो, जितने भी छोटे-छोटे कंपनी हैं अब वो भी धीरे-धीरे भागना स्टार्ट कर रहे हैं। उस कंपनी का नाम है MSP Steel and Power Limited, जो कि आज के डेट में आपको 15 से 16% तक, तक का जंप देखने को मिला है। पिछले एक महीने में भी ये स्टॉक धीरे-धीरे बाउंस बैक मारने की कोशिश करा। लंबे समय का अगर आप चार्ट देखते हो तो ये स्टॉक, ये स्टॉक जो है अपने लोअर लेवल पे चल रहा, अपने लोअर से भी लोअर लेवल पे चल रहा है। देखो ये नीचे वाले जो कंसोलिडेट एरिया है इसी को टच कर रहा है। देखो अभी यहाँ पर देखने की कोशिश करते हैं, ध्यान से देखिएगा, दो लेयर मैंने आपके सामने बना रखे हैं, यहाँ पर दो लेयर है।
एक मिनट मैं आपको सही से दिखाता हूँ ताकि और सही तरीके से आपको समझ में आ जाए। जैसे चार्ट देखिएगा, यहाँ पर स्टॉक लो बनाया था, उसके बाद बहुत तेज़ भागा। फिर यहाँ पर भी ध्यान से देखिएगा तो स्टॉक लो बनाया था, देखो, फिर उसके बाद बहुत तेज़ भागा। यहाँ पर भी देखो स्टॉक लो बनाया था, उसके बाद देखो बहुत तेज़ भागा। यहाँ पर भी सेम स्टोरी था। अब सेम यहाँ पर भी एक सेम स्टोरी होने वाला है, सेम तीन से तीन चार जगह, फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ, अब ये बोल सकते हो कि ये आपका फिफ्थ है। तो इसका जो टेक्निकल चार्ट पैटर्न दिख रहा है वो तो बिल्कुल प्रॉपर दिख रहा है आपका। आइए अब देख लेते हैं फॉरेन डोमेस्टिक वाले की बात। तो प्रमोटर्स के पास टोटल 41% हिस्सेदारी है, जिसमें से 41 किया इन्होंने सारे शेयर प्लेज कर रखे हैं। कोई दिक्कत की बात नहीं, चलेगा, छोटी कंपनी इतना तो हम चलेगा ही। अभी उसके बाद देखो डोमेस्टिक वाले, सॉरी मैंने डोमेस्टिक की जगह फॉरेन बोल दिया, डोमेस्टिक वाले ने लगभग 22 से 23% तक का यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इन्होंने माल खरीद रखा, जो कि बहुत बड़ा होता। पब्लिक के पास देखो कितना है तो 35% है, 35% मतलब अगर छोटी कंपनी है, अच्छी नहीं है, तो डोमेस्टिक वाले भी इतना बड़ा माल नहीं खरीदेंगे। सॉरी मैं बोल रहा हूँ फॉरेन बोल दिया मैंने डोमेस्टिक की जगह, क्योंकि फॉरेन वाले ने भी बहुत सारे ऐसे जगह जहाँ पर माल खरीद रखे हैं। पाँच कंपनी है, पाँच, एक दो नहीं पाँच छोटे वाले स्टॉक जहाँ पर फॉरेन इन्वेस्टर अपनी हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं। जैसे देखो ये वाला मैंने आपको बता दिया टॉप फाइव पेनी स्टॉक जो कि फॉरेन, फॉरेन इन्वेस्टर ने खरीद रखा और अपनी हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं, तो वहाँ पर डोमेस्टिक वाले, इस वजह से फॉरेन मुँह से निकल गया। ये कंपनी किसके लिए काम करती है आप देख लो, स्टील एंड पावर के लिए कंपनी काम करती है, manufacture and sale of iron steel. ये जो आयरन वगैरह होता है, स्टील जो होता है, स्टील की कंपनी में आयरन वगैरह बनना कॉमन होता है, सही है। तो ये सभी कुछ पावर जनरेट करने के लिए भी कंपनी काम करती है। आजकल के डेट में देखोगे तो पावर के ऊपर भी अभी सब अडानी पावर हो गया, टाटा पावर हो गया, सुजलॉन हो गया, ये सारे स्टॉक आउट परफॉर्म कर रहे हैं। तो ये भी तो पावर वाला है ना स्टॉक, तो इसको भी तो अपॉर्चुनिटी मिलना चाहिए। 500 करोड़ का Market कैप है, कोई बहुत छोटी नहीं है, लेकिन फिर भी 536 करोड़ का Market कैप है, जो कि मैं आपको बोलूँगा नॉर्मल है, एकदम ठीक ठाक आपको देखने को मिल रहा है। जैसे कंपनी के बारे में और थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन लेते हैं तो यहाँ पर कंपनी का देखने को मिला स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल पोजीशन है। कंपनी का जो नेट कैश फ्लो है वो धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है, कहाँ से, फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी से, मतलब कंपनी का बिजनेस है। स्ट्रॉन्ग एनुअल ईपीएस आपको देखने को मिला, कंपनी प्रॉफिट में भी है और प्रॉफिट भी कर रही है धीरे धीरे। मैं आपको बोलूँगा कि आप क्वार्टर रिजल्ट पे फोकस करो, या तो आप पिछले क्वार्टर रिजल्ट चेक कर लो, या तो अभी जो क्वार्टर रिजल्ट आने वाली है आप वहाँ पर भी देख सकते हो। यहाँ पर देख सकते हो ये जो रेवेन्यू है every quarter for the fast two two quarter से इंक्रीज़ हो रहा है धीरे धीरे। स्ट्रॉन्ग मोमेंटम बनता हुआ नज़र में आ, नज़र में आया, शॉर्ट हो, मीडियम हो, लॉन्ग हो, चारों तरफ से। तो ये कंपनी पॉजिटिविटी अभी दिखा रही है। और यही नहीं, साथ में लोगों जो यहाँ पर नेगेटिविटी और पॉजिटिविटी की बात है तो ज़्यादातर यहाँ पर पॉजिटिव है, नेगेटिव में बहुत कम है। तो मैं आपको बोल रहा हूँ आप देखो क्या ऐसे स्टॉक्स मल्टीबैगर बन सकते हैं, बहुत छोटे हैं, ये सेक्टर फोकस में है, गवर्नमेंट के लिए फोकस में है, चाइना के लिए फोकस में है, क्योंकि चाइना से अब हम कुछ भी लेने के लिए तैयार नहीं है।
तो अब हमें खुद ही करना पड़ेगा। तो रातों रात तो स्टील वाली कंपनी मैं आपको बोलूँगा कि अपना प्रोडक्शन डबल नहीं कर सकती, धीरे धीरे इंक्रीज़ करेगी, तो उनको भी बहुत बड़ा प्रॉफिट होने वाला है। और एक्सपोर्ट Market में भी बहुत ज़्यादा डिमांड है और जितना एक्सपोर्ट करेंगे उतना अच्छा चीज़ रहेगा। सरकार ने भी पीएलआई स्कीम दे रखा है लगभग स्टील कंपनियों के लिए, तो ये बड़ी ज़्यादातर छोटी-छोटी कंपनियों को जगाने के लिए है ये, याद रखो। तो ये एक अच्छी चीज़ है, मैं आपको बोलूँगा फोकस में रखो। तो आपको कैसा लगता है ये स्टॉक इस वजह से? और अगर आप स्टॉक Market में नहीं हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री में ओपन होता है, डिलीवरी चार्जेस भी फ्री में है, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है।